This year I got 860, that was around, uh, 105 above the cut off ना। तो अगर इसी बार का ट्रेंड देखूं मैं तो तुम्हें क्या लगता है 2019 में और 20 में क्या स्कोर रहा होगा मेरा? एक एस्टिमेट लगता है ना कि थोड़ा सा इम्प्रूव कर लिया होगा, GS1 में 5 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर ऐसे कर लिया होगा तो थोड़ा अच्छा हो जाएगा। तो 2019 में मेरा था 630 और उसके बाद मैंने बहुत पढ़ाई करी तो मेरा आया 670। मैं सोच रहा था कि जब मेरा मेंस क्लियर नहीं हुआ तो मैं सोच रहा था चलो 5-10 नंबर से नहीं हुआ होगा, अपना स्कोर कार्ड देखूंगा, 5 नंबर GS1 में बढ़ा लूँगा, 5 GS2 में बढ़ा लूँगा, 30 ऊपर आ जाएंगे, हो जाएगा। जब मैंने पहली बार अपनी मेंस मार्कशीट देखी, लोग रोते हैं, मुझे हंसी आ गई। क्यों? क्योंकि मुझे इंप्रूवमेंट का स्कोप भी नज़र नहीं आ रहा था उसमें। क्यों? क्योंकि जो बिल्कुल फ्रेशर्स निकले थे उनका, उनका भी स्कोर बेटर था, missing the cut off by 130 marks, I think one sorry 120 marks से मैंने कट ऑफ मिस करी थी। इधर पे भी शायद 64 मार्क्स के आसपास से मैंने मेंस कट ऑफ मिस करी थी, और इस बार मैंने 105 अबव द कट ऑफ मारे। तो that is a improvement of almost 240 marks. इतने का तो एक जीएस पेपर होता है। तो यहाँ पर जो मैंने चेंजेस किए वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि वो चीज़ आप सबसे पहले लेवल पे इंप्लीमेंट कर सकें, ताकि मेंस आपका, जैसे मैंने दो मेंस में गलती कर करके सीखा, आप मेरी गलतियों से सीख के सेकंड कैटेगरी वाले बंदे बन सकते हैं कि जो दूसरे की गलती सीखते हैं। अरे ऐसे की स्ट्रैटेजी में मैं बाद में आऊँगा, पहले मैं GS1 पे आ जाता हूँ। तो GS1 में सबसे पहले हिस्ट्री, कितनों को पसंद था हिस्ट्री? एक दो थे यहाँ पे, मतलब ज़्यादातर लोगों को नहीं पसंद है ना हिस्ट्री। तो कई लोग कहते थे कि प्लासी टू पार्टीशन पढ़ लो, या फिर they, they are very good book जो शेखर बंदोपाध्याय की बुक थी, या फिर बिपिन चंद्रा की इतनी मोटी बुक थी। मैं वो सिर्फ सोने के लिए कई बार, एक बार तकिया नहीं थी उसी पर चद्दर डाल के सो गया था, बस उसके काम आई थी वो मेरे। तो what I did was I continued with spectrum. This is something that nobody will suggest you.
बट ये मेरे लिए स्ट्रैटेजी थी। क्यों? क्योंकि ये spectrum मेरे लिए एक ऐसी बुक थी कि जब मैंने उसको प्रीलिम्स के लिए ऐसा पढ़ लिया कि spectrum से कुछ भी क्वेश्चन आएगा मेरा गलत नहीं होगा, तो डोंट यू थिंक वो मेरे दिमाग में बिल्कुल छप चुकी होगी। अगर ऐसा कुछ सोर्स आपके दिमाग में है, अगर एन सी ई आर टीज़ भी हैं वो हैं, मैंने क्या किया था, spectrum से ही चीज़ें उठाता था और जो पी वाई क्यूज़ हैं फ्रॉम 2013 से लेकर 2021 तक, इन सब के पी वाई क्यूज़ मैंने बना लिए थे। spectrum के ही कंटेंट से मैंने ये पी वाई क्यूज़ बना लिए थे और मैंने बोला कि बस ये हो गया मेरा, इतना ही पढ़ के जाऊंगा एग्जाम में, उसके अलावा जो आए देखा जाएगा। आई थिंक सेवन ईयर्स में इतने क्वेश्चंस कवर हो गए थे कि जो भी नया क्वेश्चन आया वो मैंने अच्छे से कर लिया। बट सिंस ये मेरी एक रिवर्स स्ट्रैटेजी थी, it might not work for you. इस बार मैंने पी वाई क्यू जरूर बना लिया था, वहीं से रिवाइज कर रहा था, but this is something that might not work for you. आपको अगर कोई बुक अच्छी लगे, जैसे Plassey to Partition is by Shekhar Bandyopadhyay is a very good book, but मेरे तो सोने के काम आई, आपके काम आ सकती है, ठीक है। इट, इट इज जस्ट कि मैं अपनी स्ट्रैटेजी शेयर कर रहा हूं आपसे, आपके लिए कुछ और काम कर सकता था। अब बात है एंशिएंट और मेडिवल हम जब पढ़ते हैं, इसका मेंस में उतना वो रोल नहीं रह जाता। मेंस में, प्रीलिम्स में वो कुछ भी पूछ सकता है कि ये लाल पत्थर से बना था या सफ़ेद पत्थर से बना था, बना भी था या नहीं बना था, किसने क्या बनवाया था, कुछ भी पूछ सकता है। मेंस के केस में उन्होंने सिलेबस में बहुत एक्सप्लिसिटली मेंशन कर रखा है कि they will ask questions from art and architecture. तो जब उन्होंने स्पेसिफाई कर दिया तो बाकी चीजें क्यों पढ़ना। तो जो आपने स्ट्रेटेजी प्रीलिम्स में रखी थी उसका सिर्फ आर्ट एंड आर्किटेक्चर वाला जो पार्ट है और जो मेजर थीम्स हैं, मैंने क्या किया था, जैसे आपकी पेंटिंग्स हो गई, आपके डांस फॉर्म्स हो गए, इस पे एक एक पेज बना लिया था कि अगर गलती से भी इसने पूछ लिया इस पे, ये पेज लिख के आ जाऊंगा मैं। और उस पर अगर जो करंट अफेयर्स में कुछ है, जैसे धौलावीरा उस समय न्यूज़ में था, उससे रिलेटेड ही थोड़ा आसपास का क्वेश्चन आ गया था, थोड़ी आईवीसी साइट्स हैं, आईवीसी साइट्स आप कर लीजिए। आंसर राइटिंग में मैंने काफ़ी फोकस किया था। तो हिस्ट्री के लिए मैंने spectrum का एक्सटेंशन किया था। एंशिएंट और मेडिवल्स के लिए जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर वाला था वहाँ पर मैंने थीम बेस्ड तैयारी करी थी। कुछ लोग कहते हैं कि cover by cover, word by word आप नितिन सिंघानिया पढ़िए, माइट वर्क फॉर प्रीलिम्स, लेकिन मेंस के लिए मैंने क्या किया था, जैसे मैंने आपको बताया, पेंटिंग्स हो गई, म्यूजिक हो गया, डांस फॉर्म्स हो गए, इनके एक एक पेज बना लीजिए। थोड़ी सी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन भी अगर वहां पर डाल दिया आपने, ट्रस्ट मी 90% लोग एंशिएंट और मेडिवल के आंसर्स बहुत एवरेज लिख के, एवरेज बिलो एवरेज लिख के आते हैं। सिंगल आंसर आपको देख के लग रहा होगा कि आप अच्छा लिख सकते थे, इससे तो अच्छा मैं लिख ही लूँ, बट जब वहाँ पे 20 क्वेश्चंस आते हैं और अगले दोपहर में भी पेपर होता है, अगले दिन भी दो पेपर होते हैं, तो बच्चा हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर पे उतना वर्क वक्त नहीं देता। चार पेज चार पांच पेज बना लो इसके लिए, कुछ पीवाईक्यूज प्रैक्टिस कर लो। I think that was the key for me, क्योंकि मुझे पता था हिस्ट्री मुझे पसंद नहीं है, ठीक है। सोशल इश्यूज के लिए मैंने स्मृति शाह मैम के लेक्चर्स करे थे, तो वहाँ से मैंने स्मृति मैम के करे थे, और यहाँ से मैंने करंट अफेयर्स, जो अपनी करंट अफेयर्स की मैगजीन है, वहाँ से इम्प्लीमेंट करे थे, और न्यूज़पेपर से जो भी करंट अफेयर्स आते हैं, न्यूज़पेपर अभी मैं अलग से डिस्कस करूँगा। तो इसको मैंने सोशल इश्यूज़ को मैंने मैम के लेक्चर्स करे थे, करंट अफेयर्स करा था, और यहीं से मैंने सोशल जस्टिस भी, क्योंकि मैम कंबाइंड वे में, और पोस्ट इंडिपेंडेंस भी, सोशल जस्टिस, सोशल इश्यूज और पोस्ट इंडिपेंडेंस मैंने यहीं से करे थे। क्लियर कर दूं? अब आ जाते हैं ज्योग्राफी पे। तो ज्योग्राफी के लिए मेरा तो क्या ऑप्शनल था, but I think something can work for you. इसमें यहाँ पर एक आपका फिजिकल ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछते हैं, एक आपका ह्यूमन ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछते हैं। तो what you can do is, जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है उससे आप थीम उठा सकते हैं। जैसे ज्योग्राफी का जो सिलेबस है उसमें क्या है, पॉपुलेशन आ जाता है, सेटलमेंट्स आ जाते हैं, पॉलिटिकल ज्योग्राफी आ जाती है। तो यहाँ से ह्यूमन ज्योग्राफी की जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है वहाँ से आप टॉपिक उठा सकते हैं, उस पर एक थीम बेस्ड राइटअप तैयार कर सकते हैं और उसको करंट अफेयर से सप्लीमेंट कर सकते हैं। करंट अफेयर से सप्लीमेंट कैसे करना है वो भी बताऊंगा मैं। फिजिकल ज्योग्राफी में बस दो तीन थीम होती हैं, एक होती है आपकी जियोमॉर्फोलॉजी, एक क्लाइमेटोलॉजी और एक ओशियनोग्राफी। बाकी तो माइनर टॉपिक्स हैं। इन तीनों को आपको स्टैटिक वे में करना है, क्योंकि एक बार ये समझ में आ गया कोई दिक्कत नहीं है। जैसे इसको भी आप करंट अफेयर से लिंक करना है। जैसे volcanism is a very static topic, मगर इस बार क्वेश्चन किस फॉर्म में पूछा था कि बता दो दो हज़ार इक्कीस बीस में सारे वोल्केनो कहाँ कहाँ फटे थे, तो ये तो किसी को भी नहीं पता ना, बट उसको अप्लाई कैसे करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि जो प्लेट टेक्टोनिक्स होती है वो जहाँ पर इंटरसेक्ट करती हैं, there is a high probability कि वोल्केनिज्म वहीं हो रहा होगा। तो मैंने कुछ नहीं किया, एक वर्ल्ड मैप बनाया और वहीं पर जो जगह मेरे को याद थी कि अच्छा हवाई में तो होता है, इटली में होता है, यहाँ पर तो हमेशा फटता है, बस उसको बना के आ गया। तो you have to be smart. मैं अब सारे वोल्केनो रटने थोड़ा ना बैठूंगा, सारे ये सारे इवेंट्स रटने थोड़ा ना बैठूंगा। You have to be smart. जो स्टैटिक आपने पढ़ा है उसको आंसर राइटिंग के थ्रू अप्लाई करना शुरू करिए। अपार्ट फ्रॉम ज्योग्राफी इसमें कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मैप बनाने की प्रैक्टिस करिए, मतलब मैप देख के लगना चाहिए कि मैप ही बनाया है, ठीक है। मैप बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, यहाँ पे डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ज्योग्राफी में।
और जो प्लेसेस इन न्यूज़ हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको करंट अफेयर्स न्यूज़पेपर से कवर करने हैं। तो ज्योग्राफी के लिए फिजिकल अलग से तैयार करिए क्योंकि फिजिकल स्टैटिक है। I would suggest इसको आप जल्दी खत्म कर लीजिए क्योंकि एक बार आपने ये पढ़ लिया, ये आपके दिमाग में बिल्कुल इम्प्रिंट हो जाता है कि कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। ह्यूमन ज्योग्राफी थोड़ा थोड़ा आपके करंट अफेयर्स के साथ चेंज होती रहेंगी, वहाँ से आपको डेटा उठाना है। इसके लिए आपको सेंसस, सेंसस इस पे भी आएंगे, डेटा और जो एग्जाम्पल्स हैं ये उठाने पड़ेंगे। I think ये हर उसके लिए होगा, आगे वाले में की केस में मैं बता दूंगा। तो ये तो थी जी एस वन के मेरे सोर्सेस की मैंने कैसे किया था, क्योंकि मेरा ऑप्शनल था। ऑप्शनल में भी हमारी यही स्ट्रेटेजी रहती है कि फिजिकल को ऐसे करेंगे, ह्यूमन को ऐसे करेंगे, कंटेम्प्रेरी डायनेमिक्स जो हैं वो ह्यूमन ज्योग्राफी के ऐसे आएंगे। तो ये जी एस वन की स्ट्रेटेजी थी।